दोस्तों, इस समय भारत के पास एक से बढ़कर एक हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल, हवा से सतह पर मार करने वाली मिसाइल, सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल और सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइलें मौजूद हैं। लेकिन यदि हमारा किसी भी हमारे पड़ोसी देश के साथ युद्ध हो जाता है तो उस कंडीशन में हम अपनी इन मिसाइलों को लगातार इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इस बात के पीछे कारण यह है कि जो हमारी नॉर्मल से नॉर्मल मिसाइल भी होगी, उस एक मिसाइल की कीमत पांच से आठ करोड़ के बीच होगी। और यदि हमारा युद्ध रशिया की तरह ही लंबा खींच जाता है तो उस कंडीशन में मिसाइल एक आइडियल सॉल्यूशन नहीं होगा, क्योंकि यदि हम लगातार युद्ध में मिसाइलों का इस्तेमाल करते रहे तो हमको एक दिन में एक से दो बिलियन डॉलर खर्च करना होगा। इसका नुकसान ये होगा कि हमें युद्ध से ज्यादा नुकसान आर्थिक तौर पर होगा। इसी बात का सॉल्यूशन निकालते हुए अब दुनिया भर के सभी देश लगातार ज्यादा से ज्यादा लंबी दूरी तक मार करने वाले रॉकेट लॉन्चर को बनाने में लगे हुए हैं। इस समय डीआरडीओ की तरफ से भी लॉन्ग रेंज के रॉकेटों पर काम किया जा रहा है और हमारे लॉन्ग रेंज के रॉकेट की रेंज कम से कम 300 किलोमीटर के आसपास होने वाली है। भारत की तरफ से ये रॉकेट इसलिए भी बनाए जा रहे हैं क्योंकि इस समय चाइना के पास ऐसे रॉकेट लॉन्चर मौजूद हैं जो साढ़े तीन सौ किलोमीटर तक पार करने में सक्षम है और इसी तरीके के रॉकेटों का इस्तेमाल हमको भी युद्ध में करना पड़ सकता है। आप सभी के याद ही होगा, हाल ही में ही हमारे रक्षा मंत्रालय की तरफ से दो दशमलव तेईस लाख करोड़ रुपए के हथियारों का अप्रूवल दिया गया था, जिसके तहत अब हमारी सेना की फायर पावर को बढ़ाने के लिए 2800 करोड़ रुपए खर्च कर कर चौसठ सौ की संख्या में पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर की जल्द ही खरीद की जाएगी। और इस खरीद के तहत हमको एक रॉकेट की कीमत 45 लाख के आसपास पड़ने वाली है। इस बात को आप सिंपली ऐसे समझ सकते हैं कि जो हमारी नॉर्मल से नॉर्मल मिसाइल भी होगी, हमको उस नॉर्मल मिसाइल की कीमत भी 5 करोड़ के आसपास पड़ेगी। यानी कि हम एक मिसाइल की कीमत में कम से कम 11 की संख्या में रॉकेट लॉन्चर को खरीद सकते हैं और फिर भी हमारे पास 10 लाख रुपए बच जाएंगे। इस समय भारत के अंदर दो कंपनियां पिनाका के रॉकेट को बनाती हैं, जिसमें से पहली कंपनी का नाम म्यूशन इंडिया लिमिटेड है और दूसरी कंपनी का नाम इकोनॉमिक एक्सप्लोसिव लिमिटेड है। और इस समय हम देख ही रहे हैं कि रशिया और यूक्रेन के युद्ध में भी भारी संख्या में इसी तरीके के मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चरों का इस्तेमाल किया जा रहा है। और भविष्य में हमारा युद्ध अगर चाइना या फिर पाकिस्तान के साथ हो जाता है तो उस कंडीशन में भी भारत की तरफ से लंबे युद्ध के दौरान पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर का भारी संख्या में इस्तेमाल किया जाएगा। और यदि आपको Pinaka multi barrel rocket launcher की परफॉर्मेंस को जानना है तो आप केवल इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि पिनाका की क्वालिटी को देखते हुए ही हाल ही में आर्मेनिया ने भारत से Pinaka multi barrel rocket launcher को खरीदा है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि लंबे युद्ध में रॉकेट लॉन्चर एक परफेक्ट सॉल्यूशन है या फिर आपका यह मानना है कि मिसाइल एक परफेक्ट सॉल्यूशन है। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good.